नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल AB TECH में। आज है 16 अक्टूबर 2021 और जान लेते हैं आज की महत्वपूर्ण खबरें। सबसे पहली जो अपडेट है वो है यूपी ट्रिपल एस सी को लेकर के। लिखा है यूपी में बाईस हज़ार सात सौ चौरानवे पदों का रास्ता जल्द हो सकता है साफ, इस तारीख तक घोषित किए जा सकते हैं पीटी के परिणाम। आप लोग जानते हैं यूपी ट्रिपल एस सी पीटी के अंतर्गत बहुत ही महत्वपूर्ण पदों पर भर्तियां होने वाली हैं और आने वाले टाइम पर समूह की भर्तियों के लिए पीटी कंपलसरी होगा। तो उसी कड़ी के अंतर्गत यहाँ पर अभ्यर्थी जो हैं पीटी के रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। 24 अगस्त को परीक्षा करवाई गई थी, करीब 20 लाख अभ्यर्थियों ने यहाँ पर आवेदन किया था और इस परीक्षा की जो फाइनल आंसर की है वो 6 अक्टूबर को जारी कर दी गई है। अब जो है सिर्फ उसका रिजल्ट जारी होना है और जैसे रिजल्ट जारी होता है उसके बाद यहाँ पर कई महत्वपूर्ण पदों पर भर्तियाँ देखने को मिलेंगी। बाईस हज़ार सात सौ चौरानवे भर्तियाँ अभी तक क्लियर हो चुकी हैं कि ये भर्तियाँ आनी ही आनी है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इसका रिजल्ट कब तक आएगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है विभिन्न मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पीटी के फाइनल रिजल्ट की घोषणा जल्द की जा सकती है। इन रिपोर्ट्स की माने तो आयोग पीटी के फाइनल परिणाम एक सप्ताह के भीतर जारी कर सकता है। ठीक है, यानी एक सप्ताह के अंदर जारी किया जा सकता है, ये विभिन्न मीडिया रिपोर्ट्स का मानना है। आगे वही सबको दिया गया इसकी उत्तर कुंजी जो छः तारीख को जारी कर दी गई थी और जब रिजल्ट है सिर्फ वही जारी करना शेष है। ऐसे में अभ्यर्थियों की उम्मीदें जो है बढ़ती जा रही हैं। तो अभी अगर देखा जाए तो एग्जैक्ट डेट कोई भी यहाँ पर नहीं है, एक अनुमान लगाया गया है विभिन्न मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कि एक सप्ताह के अंदर इसका परिणाम आ सकता है। ठीक है, यानी 20 से 25 तक अधिकतम इसका परिणाम आ जाना चाहिए। चलिए बढ़ते हैं इसी के अगले भाग की तरफ और यहाँ पर अपडेट है कि आखिर पीटी के बाद किन किन पदों पर भर्तियाँ देखने को मिलेंगी। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले आप लोग जानते होंगे कि राजस्व लेखपाल की सात हज़ार आठ सौ बयासी पदों पर भर्तियाँ नवंबर में इसका विज्ञापन आना है। अक्टूबर में हर हाल में रिजल्ट आपका आ जाएगा पीटी का, तो नवंबर में इसका विज्ञापन आएगा। इसके बाद स्वास्थ्य विभाग में जो है कार्यकर्ता के जो पद हैं नौ हज़ार दो सौ बारह पदों पर भर्तियां होने वाली हैं। और इसके बाद गन्ना पर्यवेक्षक के पच्चीस सौ पद यहाँ पर हैं, जिसकी परीक्षा की डेट लगभग निर्धारित कर दी गई, फरवरी 2022 में परीक्षा होगी। इसके बाद कनिष्ठ सहायक एवं आशुलिपिक के 2000 पद हैं। प्रयोगशाला प्राविधिक एवं एक्सरे टेक्नीशियन के करीब 1200 पद हैं। ठीक है, इनके लिए परीक्षा मार्च 2022 में करवाई जाएगी और इनमें सिर्फ पीटी में सफल सफल होने वाले अभ्यर्थियों को ही हिस्सा मिलेगा। तो कुल मिलाकर के भर्तियां आने वाले टाइम पर देखने को मिलेंगी, लेकिन सभी को अभी इस समय रिजल्ट का इंतजार है। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। उत्तर प्रदेश में आप लोग जानते हैं अगले साल यानी 2022 में विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं और ऐसे में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा ये निर्देशित किया गया है, ठीक है, कि कब कब क्या होना है। देखिए यहाँ पर आप लोग लेटर देख सकते हैं, ये देखिए लेटर जारी किया गया है, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मुख्य निर्वाचन अधिकारी उत्तर प्रदेश की तरफ से लेटर जारी किया गया। लेटर में लिखा हुआ है कि आर्ता तिथि एक एक दो हज़ार बाईस के आधार पर विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों के निर्वाचक नामावलियों का विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्य से संबद्ध अधिकारियों के स्थानांतरण पर रोक के संबंध में, यानी जो भी अधिकारी और जो कर्मचारी यहाँ पर लगे हुए हैं, ठीक है, ये जो मतदाता सूची होती है उससे संबंधित कार्यों में, तो यहाँ पर उनके स्थानांतरण पर रोक लगा दी गई है, इनका स्थानांतरण नहीं होगा। और कब कब क्या होगा तो उसकी भी यहाँ पर टाइमलाइन जारी की गई। देखिए लिखा है यहाँ पर कि जो नामावली है उनका जो प्रकाशन होगा, वो जो आलेख प्रकाशन एक नवंबर दो हज़ार इक्कीस से प्रारंभ होकर अंतिम प्रकाशन जो होगा पाँच एक दो हज़ार बाईस तक चलेगा, यानी पाँच एक दो हज़ार बाईस तक जो आपकी मतदाता सूची है वो फाइनल हो जाएगी। और इसी कड़ी में देखिए यहाँ पर कयास लगाए गए हैं कि जो आपका अधिसूचना है यानी जो आचार संहिता है वो करीब 20 दिसंबर के बाद कभी भी लग सकता है। एक नवंबर से मतदाता संक्षिप्त पुनरीक्षण काम चलेगा जो कि 22 जनवरी 2022 तक चलेगा। मतदाता सूची का अंतिम प्रकाशन, अब विस्तृत रिपोर्ट के लिए यहाँ पर देखो वही रिपोर्ट दी गई जो अभी हमने अब दिखाई। और ये नोटिस जो है, ये जो पत्र है 13 अक्टूबर 2021 को जारी किया गया है। तो अब सबसे बड़ी यहाँ पर जो दिक्कत होने से हो सकती है वो है भर्तियों को लेकर के। अभी एल टी ग्रेड की भर्ती को लेकर के, टीजीटी पीजीटी को भर्ती को लेकर के, प्राइमरी भर्ती को लेकर के स्थितियाँ बिल्कुल अलग हैं। तो ऐसे में अब अगर ये भर्तियाँ समय से चाहते हैं भर्ती तो इसके लिए मैदान पर जो है उतरना पड़ेगा, जो धरना प्रदर्शन आंदोलन हो रहे हैं उनमें भाग लेना पड़ेगा, सरकार से मांग करनी पड़ेगी कि इन भर्तियों का विज्ञापन जो आचार संहिता से पहले जारी किया जाए। अगर आचार संहिता लग गई तो मामला फंस सकता है। प्राइमरी भर्ती की बात हुई तो देख लेते हैं प्राइमरी भर्ती के बारे में। देखिए लिखा है, आप लोग जानते होंगे कल ट्विटर अभियान था, हमने अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों का अपडेट भी किया था कि यूपी मांगे प्राथमिक शिक्षक, ये जो हैशटैग है 11 बजे 15 अक्टूबर को दशहरे के मौके पर ट्रेंड करवाया जाएगा। और देखिए कल अभ्यर्थियों ने इतना ट्रेंड करवाया, बहुत ज़्यादा ट्वीट नहीं हुए, फिर भी नंबर वन पर ट्रेंडिंग कर रहा था मात्र तैंतालीस दशमलव तीन के ट्वीट्स पर। ठीक है, तो सभी को ऐसे कैंपेन में भाग लेना चाहिए क्योंकि आपको सिर्फ घर पर बैठे ही ट्विटर पर एक ट्वीट ही तो करने और कुछ करना नहीं है। लेकिन इसकी बात जो है सरकारों तक पहुंचती है, सरकारों के मन में ये ज़रूर ख्याल रहता है कि हाँ आखिर क्या चल रहा है, और सरकार इस पर जो है थोड़ा एक्टिव भी होती है अगर इस तरह कैंपेन होती हैं। देखिए लिखा है उत्तर प्रदेश के प्रतियोगी अभ्यर्थी आज ट्विटर पर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के विज्ञापन को जल्द जारी करवाने के लिए ट्विटर पर यूपी मांगे प्राथमिक शिक्षक ट्रेंड करवा रहे हैं। और यहाँ पर देखिए लिखा है कि सारा कुछ दिया है कि इसमें कुल मिलाकर के कल जो मामला था ये हैशटैग था ट्रेंड कर गया।
अभ्यर्थियों ने चेतावनी दिया है कि अगर समय से विज्ञापन या शीघ्र विज्ञापन जारी नहीं हुआ तो जो अभ्यर्थी हैं सड़कों पर उतरने के लिए विवश होंगे। एक बड़ी अपडेट यहाँ पर आप लोगों के लिए लिखा है, IT कंपनियां अगले साल तक देंगी एक दशमलव आठ जीरो लाख नौकरियां, यानी एक लाख अस्सी हज़ार नौकरियां। खुशखबरी यहाँ पर दिया गया है कि टीसीएस कंपनी, एचसीएल कंपनी और भी कई दिग्गज जो IT कंपनियां हैं वो अच्छी खासी नौकरियां यहाँ पर देंगी। देखिए यहाँ पर लिखा है कि रोजगार के मोर्चे पर युवाओं के लिए अच्छी खबर है। देश में IT क्षेत्र की दिग्गज चारों कंपनियों ने अगले वित्तीय वर्ष तक एक लाख अस्सी हज़ार नौकरियां देने की योजना बनाई है, जिसमें टीसीएस, एचसीएल, विप्रो और इन्फोसिस, इन चारों कंपनियों ने जो अपनी हायरिंग प्रोसेस है उसको तेज कर दिया है। टीसीएस जो कंपनी है वो अठहत्तर हज़ार भर्ती करने का लक्ष्य बनाया है। इन्फोसिस कंपनी पैंतालीस हज़ार युवाओं को रोजगार देने की तैयारी है। विप्रो जो है वो करीब पच्चीस हज़ार नौकरियां देगी और एचसीएल जो है करीब बावन हज़ार युवाओं को नौकरियां देंगी। इसमें काफ़ी सारे पद ऐसे होंगे जो फ्रेशर्स के लिए होंगे, ठीक है। तो जो भी अभ्यर्थी इंटरेस्टेड हैं वो अपना इसके बारे में नज़र बनाए रखें। नौकरी नौकरी होती है, भले अगर गवर्नमेंट नहीं मिल पा रही है तब तक तो आप प्राइवेट कर ही सकते हैं, लेकिन नौकरी, सरकारी नौकरी की भी आपको साथ साथ तैयारी करनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि प्राइवेट कंपनी का, प्राइवेट नौकरी का कोई भरोसा नहीं होता है। UGC NET से जो है भर्तियां आई हुई हैं, जो लोग UGC NET क्वालिफाई किए हुए अस्सी हज़ार तक इसमें आपको सैलरी मिल सकती है। तो कहाँ यह भर्तियां आई हुई, देखिए यहाँ पर लिखा है कि नेट परीक्षा पास कर जॉब की तलाश कर रहे उम्मीदवारों के लिए महत्वपूर्ण अपडेट है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने किसी भी विषय मास्टर डिग्री में फर्स्ट डिवीजन के साथ नेट परीक्षा अगर क्वालिफाई किया हुआ है, ठीक है, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। नई दिल्ली ने, यूजीसी नई दिल्ली ने एकेडमिक कंसल्टेंट के पदों पर वैकेंसी निकाली है। ये भर्ती अनुबंध के आधार पर होगी और जो भी अभ्यर्थी हैं वो इस वेबसाइट पर जाकर के ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने की जो डेट बताई गई वो इक्कीस सॉरी इकतीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस बना बताई गई है। अब यहाँ पर देखिए सैलरी वगैरह के बारे में दिया गया कितनी कितनी सैलरी होगी और इस भर्ती के लिए जो है आपको पीएचडी वगैरह की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपको मालूम होगा कि उत्तर प्रदेश सहित पूरे देश में एक जुलाई से जो पीएचडी कंपलसरी होना था विश्वविद्यालयों के लिए, फिलहाल उसको पोस्टपोन कर दिया गया। अब एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस तक आप बिना पीएचडी के कहीं पर भी असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हैं। तो दोस्तों ये हो गई आज की सारी सूचनाएं। आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।